Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 4 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती है सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि अगस्त माह में शशिधर जगदीशन को किस बैंक का नया सीईओ नियुक्त किया गया था। तो शशिधर जगदीशन जो है हाल ही में पिछले महीने HDFC bank के नए सीईओ चुने गए हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की करंट अफेयर की। देखिए पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने किस राज्य के कीवी को जैविक प्रमाण पत्र दिया गया है, जो कि कीवी के लिए यह प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। तो कीवी के लिए प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला हाल ही में देश का पहला राज्य बन गया है अरुणाचल प्रदेश, जिसको यहाँ पर कीवी के लिए जैविक प्रमाण पत्र दिया गया है। देखिए यहाँ पर आपको बता दें कि जो ये प्रमाण पत्र है ये पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए mission organic value chain development योजना के तहत इसको दिया गया है, ये आप ध्यान रखिएगा। किसी भी देखिए अगर मैं बात करता हूँ जैविक प्रमाण पत्र की, यहाँ पे बात हो रही है। चलिए यहाँ पर कब दिया जाता है, तो किसी भी फल या सब्जी को जैविक प्रमाण पत्र तब दिया जाता है जब उसके उगाने के लिए किसी भी स्तर पर किसी प्रकार के जैवनाशक या रसायन का उपयोग नहीं किया जाए। यानी कि पूर्णतया अगर वो जैविक खेती होती है या फिर जैविक तरीके से उगाई जाती है तो उसको लिए ही ये यहाँ पर जैविक प्रमाण पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने हाल ही में किस कंपनी द्वारा विकसित देश का पहला 100 ऑक्टेन प्रीमियम पेट्रोल लॉन्च किया है? ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए हाल ही में जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन है आईओसी, इसने यहाँ पर देश का पहला 100 ऑक्टेन प्रीमियम जो पेट्रोल है उसको यहाँ पर लॉन्च किया है, ये आप ध्यान रखिएगा। इसको विकसित किया है और इसको हाल ही में यहाँ पर जो है जो केंद्रीय मंत्री है धर्मेंद्र प्रधान, इन्हीं के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। तो आपसे अगर पूछा जाता है कि देश का जो पहला 100 ऑक्टेन जो मानक पेट्रोल है वो किसके द्वारा विकसित किया गया है, तो आईओसीएल जो इंडियन इंडियन जो ऑयल कॉरपोरेशन है इसके द्वारा इसको विकसित किया गया है, आईओसीएल या फिर आईओसी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए अगर मैं बात करता हूं तो आईओसीएल पेट्रोल पंप पर जो है यहाँ पर ये XP 100 के नाम से ये पेट्रोल मिलेगा आपको, और फिलहाल इसकी शुरुआत जो है मुंबई सहित कुछ चुनिंदा शहरों में की गई है। धीरे धीरे ये देश भर में, में उपलब्ध करवाया जाएगा पूरे देश में, ठीक है। अगर बात वर्तमान में बात करते हैं तो देखिए भारत जो है इस तरीके के पेट्रोल को इस मानक को रखने वाला सातवां देश बन गया, यानी कि अभी तक ये केवल छः देशों के पास ही ये यहाँ पे 100 ऑक्टेन मानक वाला पेट्रोल उपलब्ध था, जिसमें केवल अमेरिका शामिल था, जर्मनी, यूनान, इंडोनेशिया, मलेशिया, इजराइल ये शामिल थे। और यहाँ पर अब सातवां देश बन गया है भारत, जो इस 100 ऑक्टेन मानक को, पेट्रोल को जिसने विकसित किया है, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर अब तक अधिकांश जो भारत में जो पेट्रोल के मानक जो मिलते हैं उसमें देखिए यहाँ पे 87 जो रेगुलर है वो मिलता है, 89 मध्य ग्रेड वाला मिलता है और यहाँ पर 91 और 94 प्रीमियम जो है इस तरीके की वेराइटी अभी जो है ये मानक के पेट्रोल अभी उपलब्ध थे, लेकिन अभी यहाँ पर जो है ये 100 ऑक्टेन वाला पेट्रोल भी जो है भारत में उपलब्ध हो चुका है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन अपना, 1 दिसंबर 2020 को किस राज्य ने अपना अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा नागालैंड ने। नागालैंड ने हाल ही में अपना अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया है, ये आप ध्यान रखिएगा। किस तारीख को? 1 दिसंबर को मनाया है। 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को भारत का ये सोलहवां राज्य बना था नागालैंड, ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर इसकी सीमाओं की बात करते हैं तो पूर्व में म्यांमार, उत्तर में अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम में असम और दक्षिण में मणिपुर से ये अपनी सीमा शेयर करता है। इसकी सबसे ऊंची जो पहाड़ी है वो है सरमती, ये भी आप ध्यान रखिएगा। कैपिटल अगर वर्मा व करंट की बात करें तो वर्तमान में जो मतलब कि इसके जो गवर्नर है वो है आर एन रवि, इसकी कैपिटल है कोहिमा और सीएम है नेफ्यू रियो, इसके वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिर देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, ब्रिटेन ने किसके द्वारा विकसित B N T sixteen B two B vaccine को आपातकाल उपयोग के लिए मंजूरी दे दी है, जिसके साथ ही वह ऐसा करने वाला पहला पश्चिमी देश बन गया है? तो करेक्ट आंसर होगा आपका यहाँ पर अमेरिकी फाइव जो कंपनी है फाइजर, इसी के द्वारा इस B N T sixteen B two B vaccine को विकसित किया गया है, नाम ध्यान रखिएगा। और हाल ही में किस देश ने इसके उपयोग को मंजूरी दे दी है? ब्रिटेन ने इसके आपातकालीन उपयोग को मंजूरी दे दी है, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए यहाँ पर देखिए जो ब्रिटेन है इसमें इस जो अमेरिकी कंपनी है फाइजर, इसी के द्वारा विकसित इस B N T sixteen B two B vaccine को मंजूरी दे दी है, ये आप ध्यान रखिएगा। और अगले सप्ताह से जो है पूरे ब्रिटेन में इसका व्यापक टीकाकरण भी शुरू होने की यहाँ पे घोषणा की गई है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है अपना, 2 दिसंबर 2020 को भारत और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में वित्तीय प्रबंधन जो प्रक्रियाएं हैं उनमें सुधार के लिए 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर पश्चिमी बंगाल। देखिए पश्चिमी बंगाल में वित्तीय प्रबंधन प्रक्रियाओं के सुधार के लिए, किसके लिए? वित्तीय प्रबंधन प्रक्रियाओं के सुधार के लिए ही यहाँ पर ये 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण समझौता हुआ है। किसके बीच में? भारत और एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी के बीच में, इन दोनों के बीच में ये समझौता हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए हमने एडीबी की बात की है, एशियाई विकास बैंक, ठीक है। यह एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसकी स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन सिक्सटी, 1966 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। काफ़ी बार इसका जो स्थापना दिवस वो डेट है वो पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर जो है इसका हेडक्वार्टर है वो है मनीला, फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है, ये आप ध्यान रखिएगा। और इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी है वर्तमान में? 68 है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है अपना, हाल ही में अयोध्या के किस नदी पर जल्द ही रामायणा क्रूज सेवा शुरू करने को मंजूरी दे दी गई है? यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, यहाँ जो सरयू नदी है अयोध्या में, उसी पर ये रामायण क्रूज सेवा शुरू करने की यहाँ पर बात कही गई है रिसेंटली, इसको मंजूरी दी गई है और जल्दी इसकी शुरुआत कर दी जाएगी। ठीक है, कहाँ पर? अयोध्या में सरयू नदी पर। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन अपना, ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स जो जीटीआई 2020 है, इसमें भारत को 2019 में आतंकवाद में सबसे अधिक प्रभावित देशों की सूची में वैश्विक स्तर पर कौन सा स्थान रखा गया है, कौन सा स्थान मिला है? करेक्ट आंसर होगा आपका आठवां स्थान। देखिए यहाँ पर जो ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स है ये हाल ही में जारी किया गया है 2020 का, ठीक है, जिसमें आप यहाँ पर 2019 में जो आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित देशों हैं उनकी ये सूची जारी की गई है, जिसमें वैश्विक स्तर पर भारत आठवें स्थान पर, यानी कि भारत आठवां सबसे बड़ा देश है आतंकवाद से प्रभावित होने वाला। ठीक है, यहाँ पर भारत के जो जीटीआई की स्कोर की अगर बात करते हैं तो 10.7 में से यहाँ पर इसको स्कोर कितना मिला है, 7.353 जो है इसका स्कोर रहा है, ये आप ध्यान रखिएगा। भारत में 2019 की बात करते हो आतंकवाद के कारण दो सौ सतहत्तर हत्याएं या चार सौ उनतालीस घायल, पाँच सौ अट्ठावन जो है घटनाएं इस तरीके की दर्ज की गई है, ये आप ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करते हैं थोड़ा सा इस ग्लो वैश्विक स्तर पर इस इंडेक्स की, तो इसमें सबसे ऊपर यहाँ पर कौन सा देश रहा है, ये रहा है अफगानिस्तान आपका। यानी कि अगर बात करते हैं तो आतंकवाद से सबसे प्रभाव अधिक प्रभावित देश कौन सा है, अफगानिस्तान है। फिर पाकिस्तान दूसरे नंबर पर आता है इसमें, और उसके बाद में आता है हमारा पाकिस्तान सातवें नंबर पर, ठीक है, और इंडिया यहाँ पर आता है कौन से नंबर पर, आठवें नंबर पर। ये तो हो गए जो है जो सबसे अधिक प्रभावित देश है, ये यहाँ पे ध्यान रखना है। सबसे कम प्रभावित देशों की नाम भी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। जो 135 देशों की ये सूची जारी की गई थी, ये इंडेक्स जारी किया गया था, जिसमें जो भूटान है वो सबसे कम आतंकवाद से प्रभावित देश है, ये आपको ध्यान रखना है, जिसको लास्ट यानी कि 135वीं रैंक मिली है। उसके बाद में 134वीं रैंक मिली है उज्बेकिस्तान को, और यहाँ पर कतर जो है इसको 133वीं रैंक मिली है। तो जो लास्ट में जो रैंकिंग है वो सबसे कम प्रभावित देश है आतंकवाद से, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये तो हो गया जीटीआई के बारे में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसको सीमा सड़क संगठन जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है इसका 27वां महानिदेशक हाल ही में चुन लिया गया है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी जो है, इनको हाल ही में यहाँ पर जो बी आर डी ओ है, बी आर ओ, ठीक है, इसको सीमा सड़क संगठन जो है इसका 27वां महानिदेशक नियुक्त किया गया है, ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, निम्न में से किस देश की संसद ने हाल ही में क्लाइमेट इमरजेंसी बिल पारित किया है? देखिए यहाँ पर जलवायु आपातकाल जो है ये यहाँ पर इसका मतलब हो रहा है, और ये हाल ही में न्यूजीलैंड ने पारित किया है। देखिए न्यूजीलैंड ने हाल ही में ये यहाँ क्लाइमेट इमरजेंसी जो है लगाने की घोषणा कर दी है। और यहाँ इसके जो प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा आर्डन, इन्होंने ही यहाँ पर देश में ये क्लाइमेट इमरजेंसी लगाने की घोषणा की है। अगर यहाँ पर देखिए जिसकी लागू होने के बाद में क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं, 2050 तक जो है या उससे पहले तक जो है ये कार्बन उत्सर्जन शून्य कंट्री बन जाएगा और कार्बन उत्सर्जन को शून्य तक पहुंचाने का टारगेट रखने वाला ये दुनिया का पहला देश होगा, ये आप ध्यान रखिएगा। न्यूजीलैंड की यहाँ पर बात कर रहे हैं, न्यूजीलैंड की जो करेंसी है वो आपको ध्यान रखना है, न्यूजीलैंड डॉलर इसकी जो है करेंसी है और कैपिटल क्या है, वेलिंगटन इसकी कैपिटल है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ऑकलैंड इसकी लार्जेस्ट सिटी है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन अपना, तीन दिसंबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है विश्व विकलांग दिवस, ये फिर दिव्यांगजन दिवस जो है आप कह सकते हैं। ये हर साल तीस तीन दिसंबर को मनाया जाता है, इस बार भी ये तीन दिसंबर को मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ किस खिलाड़ी ने सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ते हुए सबसे तेज बारह हज़ार रन बनाने का रिकॉर्ड बना लिया है? हाल ही में ये खेला गया था और इसमें जो है विराट कोहली अब जो है सबसे तेज बारह हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। पहले ये रिकॉर्ड किसके नाम था? सचिन तेंदुलकर के नाम था, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में बता देते हैं आपको। देखिए यहाँ पे विराट कोहली है, इन्होंने वनडे क्रिकेट में सबसे तेज बारह हज़ार रन बनाने का यहाँ पे नया रिकॉर्ड बनाया है। ये इनके करियर का एक दो सौ इक्यावनवा वनडे मैच खेला था हाल ही इन्होंने, और यहाँ पर जो विराट कोहली है इन्होंने टोटल दो सौ बयालीसवीं पारी में जो है यहाँ पर ये दो बारह हज़ार रन बनाने का जो रिकॉर्ड है वो बनाया था। और यहाँ पर अगर सचिन तेंदुलकर की बात करते हैं तो इन्होंने तीन सौ पारियों में यहाँ पर ये उपलब्धि हासिल की थी, जबकि जो विराट कोहली है इन्होंने दो सौ बयालीस पारी में ही ये उपलब्धि हासिल कर ली है। यहाँ पर आप थोड़ा सा इसका जो है जो प्रीवियस रिकॉर्ड है वो देख सकते हैं। अभी टोटल जो है फिलहाल इन्होंने जो मैच खेले हैं यहाँ पर दो सौ इक्यावन मैच हो चुके हैं विराट कोहली के, और सचिन तेंदुलकर ने तीन सौ नौ मैच खेले हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़कर कौन सा देश पहले स्थान पर आ चुका है? तो यहाँ पर जो पहले स्थान पर है वो आ गया है इंग्लैंड की टीम, ये आपको ध्यान रखना है। इंग्लैंड पहले स्थान पर आ चुका है। अभी रिसेंटली हुआ था, देखिए जो मैच हुआ था इंग्लैंड ने दक्षिण अफ्रीका को जो तीसरा और जो चौथा जो अंतिम टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच हुआ था उसमें नौ विकेट से हराकर इस सीरीज पर तीन जीरो से अपना जो है अधिकार जमाया था। और इसी जीत के साथ जो है ये जो आईसीसी की ताज़ा रैंकिंग है इसमें अब जो इंग्लैंड है ये पहले नंबर पर आ चुका है, नंबर वन टी ट्वेंटी टीम बन चुका है। इससे पहले जो है इसमें ऑस्ट्रेलिया पहले नंबर पर था, अब जो है ऑस्ट्रेलिया दूसरे नंबर पर आ चुका है और भारत इसमें जो है तीसरे नंबर पर आ चुका है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आज की क्विज देख लीजिएगा, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन है कि बीते महीने रक्षा मंत्री द्वारा किस राज्य में चार सौ पचास मीटर लंबी नेचीफी सुरंग की आधारशिला रखी गई थी, ये आपको बताना है। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।